हाय फ्रेंड्स, आज हम जूट थ्रेड की हेल्प से एक होम डेकोर आइटम बनाएँगे। इसके लिए हम कार्डबोर्ड शीट के डबल राउंड कट करके उसको पूरा इस थ्रेड से कवर कर देंगे। इसके लिए आपको नॉट बांधते हुए पूरे सर्कल को कवर करना है, जिससे आपका कार्डबोर्ड, जैसे आप देख रहे हैं इस फोटो में। उसके बाद आपको एल्युमिनियम वायर लेना है और उस पर जूट थ्रेड फिर से ट्विस्ट करना है और इसको इस राउंड किए हुए कार्डबोर्ड शीट के ऊपर इस तरीके से प्लेस करना है कि वो एक ब्रांच का लुक दे, पेड़ की टहनी वाला लुक आपको पूरा क्रिएट करना है। आप अपनी पसंद से इसको किसी भी शेप में, किसी भी एंगल में आप उसे ट्विस्ट कर सकते हो। जैसे आप देख रहे हो ये बहुत ईजिली ट्विस्ट हो जाता है, एल्युमिनियम काफ़ी हल्का होता है। उसके बाद आप फ्लावर्स कट करके उनको ट्विस्ट कर लेंगे ताकि वो थ्री डी लुक दे आपके इस पूरे वॉल हैंगिंग पीस को। उसके बाद फेविकॉल लगा के सेंटर पार्ट भी आप फ्लावर का रेडी कर सकते हो। इसके बाद आप अपने आइडिया, अपनी अपने हिसाब से इस ब्रांच के ऊपर ही आपको ये सारे फ्लावर पेस्ट करने हैं। आप कम फ्लावर पेस्ट करना चाहते हो कम कर सकते हो, आप इनके साथ लीव्स लगाना चाहते हो लगा सकते हो। मुझे ये थोड़ा ऐसे ही अच्छा लग रहा था तो मैंने इसमें लीव्स ग्रीन कलर यूज़ नहीं किया। आप इसमें अपनी पसंद से डिफरेंट डिफरेंट कलर्स भी कर सकते हो और डिफरेंट डिफरेंट जगह पे भी लगा सकते हो, बट ये ध्यान रखिए कि आपके सारे फ्लावर ब्रांच एरिया पर ही आने चाहिए। पेड़ की टहनी पर जिस तरीके से फ्लावर होते हैं हमें उस तरीके से इसका लुक क्रिएट करना है। आप देख सकते हैं ये लगने के बाद कितने सुंदर लग रहे हैं। इसके बाद हम इसे और कलरफुल बनाने के लिए इसमें बर्ड्स बनाएंगे। बर्ड बनाने के लिए हम तीन सर्कल कट करेंगे और उसे हाफ फोल्ड करके सेमी सर्कल क्रिएट करेंगे। फिर उनको एक सेंटर पॉइंट पे पकड़ेंगे, आप देखिए कैसे, और फिर स्टेपलर की हेल्प से उन तीनों के सेंटर पॉइंट को हम एक साथ बाइंड कर देंगे। उसके बाद स्टेपलर को कवर करते हुए एक बहुत छोटा सा सर्कल कट करके स्टेपलर पे पेस्ट कर देंगे जो कि बर्ड का फेस होगा। उसके बाद वाइट शीट से आप आइज़ कट करना, आपकी बर्ड साइज़ के अकॉर्डिंग आइज़ कट करने के बाद आइज़ पे ब्लैक पेन से आप उसकी आइज़ को रियलिस्टिक लुक देने के लिए पूरा उसमें कलर फिल कर देना। आइज़, बर्ड और बॉडी रेडी होने के बाद बर्ड की चोंच हम तैयार करेंगे। रेड ट्रायंगल कट करके सीधा पेस्ट कर देंगे तो हमारी बर्ड बिल्कुल तैयार हो जाएगी।
बर्ड तैयार होते ही इसे भी हम सर्कल के ऊपर पेस्ट कर लेंगे और आप देख सकते हैं फाइनल रिज़ल्ट कितना अच्छा लग रहा है। और ये टांगना वॉल पे बहुत ईजी। अगर आपको ये पसंद आया तो please subscribe our channel. Thank you for watching.